हमारे में इस किसान साथ्यों हमारे इस पस्ष्चिम उत्तर-परदेश कि सो में से कमनब्य परसेंट गंना किसान यह और किसान भाईयों ये मैं सच्चा ही बताऊं मैं बहुत जगे गुमता हूं किसानों के बीच में रहता हूं सोगों में से केवल 40-35 किसान ऐसे निकलेंगे जो अच्छी फसल ले रहें 60-70 किसान बहुत अच्छी फसल नहीं ले पाते किसान भाईयों महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है दवाईयों की खाद की कि सभी दवाईयों का उप्योग करना और एक अच्छी फसल लेने के लिए अच्छे खादों का इस्तिमाल करना भी बहुत मुश्किल हो चुका है और अगर कम से कम सो का एवरेज किसान एक भीगे में नहीं ले पाता तो घाटे में ही जाएगा चाहे आप सारा गणित निकाल के देख लो और अगर कहीं ठेकेगी जमीन है तो उसमें तो बिल्कुल घाटे में जाना बिल्कुल निच्चित है अगर 100 पलस का एवरेज किसान का नहीं आता और 100 पलस एवरेज लेने के लिए नई नई विद्या है ट्रेंच विद्या है सिंगल डबल लाइन ट्रेंच है यह रिंग पिट भी है जो आप देख रहें लेकिन किसान भाईयो जैसा कि मैंने बताया खादों की भी महंगाई है औ और इनका परबंधन करने के लिए सारी विद्यो का हमें कई सारे यंत्रों की विया सकता पड़ती है आज एक अच्छी पावर रोटरी जो हाथ वाली आत्य अगर मैं उसी की बात करूं तो वो भी किसान भाईयो अच्छी रोटरी डेड़ लाख रुपे की है और आप ट्रे जाने के आज फिर कोशिश करूंगा कि कैसे ये जो रिंग पिट विद्य है एक छोटे किसान के लिए सबसे ज़्यादा उप्यों की साबित होने वाली है और कैसे आप इसमें 100 पलस का एवरेज ले सकते हैं कैसे आप इसमें अपना घर्चा घटा सकते हैं जहां रिंग अच्छा खेत हैं मैं यह निकाँगा के बहुत सूपर हैं लेकिन अच्छा खेत है और इसमें किसान भाइयो अब तक हमने कोई भी उननत बना सकती है यह बहताऊंगा किसान भाईयो पांच बिगे का ये खेत है, पांच से भी कम है, खड़े से खड़े की जो दूरी है, वो दो फिट है, और किसान भाईयो इसमें 1780 खड़े बने, लाइन से लाइन की जो दूरी है, सेंटर से सेंटर, वो केवल छेंपूट है, सेंटर से सेंटर, ये देख किसान अब मैं आपको बताता हूँ एक खड़े में 12-13 कांची दो आख के टुकड़े रखे गए और इस टाइम पर 30 गन्ने इसमें स्वस्त बिल्कुल तयार है किसान भाईयों हरे खड़े में अब किसान भाईयों मैं आपको बताऊं के चाहे सिंगल लाइन ट्रेंच हो सिंगल लाइन ट्रेंच बिना ओजारों के बिल्कुल संभवी नहीं है उस पे बहुत ज़्यादा गेहरे खोड़ निकालने बीच में ट्रेक्टर चाहिए और किसान भाईयों मिट्टी चड़ाने के प्रेंटर चाहिए रटून मैनेजर बाद में पेड़ी का परबंदन करने के लिए इतने सारे ओजार तो एक किसान बड़ाई किसान बनाता हुआ ठक जाएगा किसान सातियों छोटे के तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आएगी अब मैं आपको बताऊं इसमें हमने जब से गरतवाई करिए तब से अब तक कोई भी बीच में आप देख रहं को रहा है कोई दिक्कत नहीं आए सिर्फ एक बार इसमें निलाई करवाई है यानी ख़ड़ों निकलवाया और अब तक इसमें कुछ निकड़ा कोई दिक्कत गन्ने पर नहीं आई किसान भाईयों यह देखिए किसी में तो 35-45-40 गन्ने भी तयार हैं और किसान भाईयों मैं इसमें अभी मिट्टी नहीं डाल रहा है मैं सोच रहा हूँ कि एक नलाय और करवा दूँ और जो यह बीच में गहास है जब यह गन्ना और थोड़ा सा 15-20 दिन में बड़ा हो जाएगा या तो इसमें बीच में कोई दवाई गहास की कर दी जाएगी या यह कट-कट के बिल्कुल भी इसमें मैनत नहीं लगती आप समझते होंगे कि बहुत मैन बिल्कुल नहीं है अगर आपके पास 28 इंच का लेजर है बीच का खुरपा खोल दीजे गहरे खूड निकाल लिए खूब और आप उसमें फावलों से भी खड़े कर सकते हैं किसान बायों बिल्कु आपके टुकड़ों से स्की बवाई करो दो आपये बवाई करेंके बाद किसान सबसे अगली साल miss जो मैं बात कर रहा हूँ खाद की अगर आप देखते होंगे कि अगर आपने यह जो गन्ना है जब यह तैयार हो जगा अगली साल मैंने खुद अपनी आखों में से बहुत ज़्यादा कल्य निकलते हैं और भी ज़्यादा अगली साल और मैं ऑगली साल बवाइं में पेट्रोल बवाई में पेट्रोल खाद भी सोब की जो है बचत है अगर आपने पांच साल यह चला दिया तो किसान सात्यों आपको बहुत ही ज़्यादा में लगा असली फाइदा इसका यह है और अभी भी पहली साल में भी आप देख पा रहे होंगे वीडियो में कि अच्छ माव उपर से किसान सात्यों दवाईयां पेट्रोल डीजल के खर्च और लेबर नी मिलती अब जब कुछ भी बहुत जादा महंगाई हो चुके हर चीज की तो यह आने वाले समय में बहुत उन्नत और बहुत कारगर विदी साबित होने वाली है हाला कि यह विदी बहुत पह कर जाते हैं थोड़ी थोड़ी गलतियां कर देते हैं वो सारी मैंने वीडियो बनाई हुई है कि ऐसे गड़ों का जो है रखरगाव करना इस्टार्टिंग में बहाई से पहले पानी देना चाहिए नहीं घड़ों में ताकी जो है मिट्टी ना जादे जाए थोड़ी सी मिट्टी नहीं डाल रहें आप देख पारेंगे पूरा खेद बिल्कुल एक समान है कोई भी समस्या इसमें नहीं है और किसान भाईयों पत्या देखे कितनी शांदार चोड़ी चोड़ी है इसमें अच्छा रिजल्ट है यह देखे बिल्कुल जो है मिल चुका है मुझे ल ज़्यादावार ज्यादा निकलते है गन्ना फूलता अच्छा रोग कमाता है किसान भाईयों सबसे बड़ी बात 28 इंच में और ट्रंच वाड़ों में यही है और ट्रंच की विधी अगर अपनाते तो उनमें अमें और जार सारे चाहिए किसान भाईयों इसमें अगर आप और दिखाऊंगा कैसा रिजल्ट रहा सबका तो किसान सात्यों के खेत की शुरुवात करो और इसकी जो है बवाई प्रारम करो धन्यवादा